जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं, हॉस्पिटल और क्लिनिक में सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली Emergency इंजेक्शन कौन कौन सी होती है, Emergency इंजेक्शन का क्या काम होता है, कौन कौन सी इंजेक्शन Emergency होती हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी देंगे और उसका डोज क्या होता है, उस इंजेक्शन का किस समस्या किस बीमारी में लगाया जाता है, ये पूरी जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। इसमें सबसे पहले हमारा इंजेक्शन है लेसिक्स। लेसिक्स इंजेक्शन का उपयोग तब किया जाता है जैसे कि हाइपरटेंशन की कंडीशन में, यानी हाई ब्लड प्रेशर को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और दूसरा है हाइपरकेलेमिया को ठीक करने के लिए लेसिक्स इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। ये डाययूरेटिक मेडिसिन है, जैसे कि लेसिक्स इसका फेमस ब्रांड नेम है और इसके अंदर फ्यूरोसेमाइड होता है। लेसिक्स इंजेक्शन यूरिन के आउटपुट को बढ़ा देता है, इससे जो हाई ब्लड प्रेशर होता है वो नॉर्मल लेवल पर आ जाता है। जैसे कि हमारा अगला इंजेक्शन है एट्रोपिन। एट्रोपिन इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किया जाता है, चलिए जान लेते हैं। इस इंजेक्शन का उपयोग ब्रेडिकार्डिया को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है। जैसे कि किसी व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर है वो लो हो जाए तो उसे नॉर्मल रेंज तक लाने का काम ये इंजेक्शन करता है। अगर किसी व्यक्ति को ऑर्गेनोफॉस्फेट की पॉइजनिंग हो जाए, एज एंटीडोट भी यूज किया जाता है। ये दो यूज होते हैं एट्रोपाइन इंजेक्शन के। अगला इंजेक्शन है हमारा एड्रीनालाइन। इसका उपयोग कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। सुपरफिशियल ब्लीडिंग को कंट्रोल करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और अस्थमेटिक यानी अस्थमा वाले समस्या में भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। इस इंजेक्शन का उपयोग अस्थमा की कंडीशन में तब किया जाता है जब कोई अस्थमा के पेशेंट में जो इंजेक्शन या दवा डॉक्टर दिए रहते हैं वो काम नहीं करता है, तब उसके बाद में इस इंजेक्शन का उपयोग अस्थमा की कंडीशन में किया जाता है। उससे पहले नहीं, जब कोई इंजेक्शन ना या दवा ना काम करे तब उसके बाद में इस इंजेक्शन का उपयोग हॉस्पिटल में किया जाता है। नॉर एड्रेनालिन यानी इस इंजेक्शन का उपयोग किस कंडीशन किस परेशानी में किया जाता है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग लो बीपी यानी लो ब्लड प्रेशर की कंडीशन में किया जाता है। ये इंजेक्शन हार्ट रेट को इंक्रीज कर देता है। इससे क्या होता है, जिस व्यक्ति में लो ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है वो नॉर्मल रेंज तक हो जाता है। ये इंजेक्शन हार्ट रेट को इंक्रीज कर देता है, जो ब्लड का प्रेशर है वो नॉर्मल लेवल तक चला जाएगा। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा कैल्शियम ग्लूकोनेट। इस इंजेक्शन का उपयोग हाइपोग्लाइसीमिया को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और हाइपरकेलेमिया को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और मैग्नीशियम टॉक्सिसिटी के अंदर भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। अगला इंजेक्शन है हमारा नाइट्रोग्लिसरीन इंजेक्शन। नाइट्रोग्लिसरीन इंजेक्शन का उपयोग हाइपरटेंशन को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। हाइपरटेंशन का मतलब होता है हाई ब्लड प्रेशर को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। किसी को हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है तब इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। एंजाइना पेक्टोरिस के अंदर भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
चेस्ट पेन की कंडीशन में भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। एंजाइना पेक्टोरिया की कंडीशन में जब चेस्ट पेन होता है तब इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। हमारा इंजेक्शन है डिजॉक्सिन इंजेक्शन। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है हार्ट फेलियर की कंडीशन में, इरेगुलर हार्ट बीट की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं तो हमारा अगला इंजेक्शन है निलेक्सोन इंजेक्शन। इस इंजेक्शन का उपयोग तब किया जाता है अपोजिट की ओवरडोज हो जाए तो उसके अंदर ये एंटीडोट उपयोग किया जाता है। जैसे कि हमारा अगला इंजेक्शन है सोडियम बाइकार्बोनेट। इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है सीवियर मेटाबॉलिक एसिडोसिस के अंदर और इस इंजेक्शन का उपयोग हाइपरकैलेमिया को ठीक करने के लिए किया जाता है और क्रोनिक टॉक्सिसिटी को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। अगला इंजेक्शन है हमारा सक्सिनाइल कोलिन इंजेक्शन। इस इंजेक्शन का उपयोग तब किया जाता है शॉर्ट टर्म पैरालिसिस को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। अगला इंजेक्शन है हमारा पैरासीटामोल। इस इंजेक्शन से आप काफ़ी ज़्यादा परिचित होंगे। इंजेक्शन का उपयोग आप जानते होंगे जनरली यूज़ किया जाता है <clears throat> जैसे कि बुखार को उतारने के लिए और शरीर में माइल्ड टू मॉडरेट पेन, यानी अगर शरीर में दर्द हो रहा है तो उस समय भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा फिनरगैन इंजेक्शन। इस इंजेक्शन का उपयोग तब किया जाता है, इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है नोजिया और वोमिटिंग अगर हो रही हो तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि नॉर्मल नोजिया और वोमिटिंग में इस इंजेक्शन का उपयोग नहीं किया जाता। जैसे कि जब और किसी का ऑपरेशन होता है तो उस समय एनेस्थीसिया दिया जाता है, उसके दौरान उल्टी और नोजिया की प्रॉब्लम होती है तो उस समय इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि सीवियर एलर्जी की कंडीशन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और हम अगले इंजेक्शन की बात करेंगे। अगला इंजेक्शन है एविल। एविल इंजेक्शन से आप काफ़ी ज़्यादा परिचित होंगे। इस इंजेक्शन का उपयोग जैसे कि जानते हैं एलर्जी के रिएक्शन में एविल इंजेक्शन का उपयोग एलर्जी के रिएक्शन में किया जाता है। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा डोब्यूटामाइन इंजेक्शन। डोब्यूटामाइन इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किया जाता है चलिए जान लेते हैं। जैसे कि सेप्टिक शॉक की वजह से अगर हार्ट फेलियर की समस्या हो गई हो तो वहाँ पर इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के अंदर भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा एमियोडोरेन इंजेक्शन। एमियोडोरेन इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किया जाता है चलिए जान लेते हैं। इस इंजेक्शन का उपयोग इरेगुलर हार्ट बीट को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और जैसे कि वेंट्रिकुलर टेकीकार्डिया की कंडीशन में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन है, एट्रियल फिब्रिलेशन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। या वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए, अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से लें या वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए।